नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आई I T point में। मैं Ajay Kumar, faculty of social science. आज हम लोग डिस्कस करेंगे टेंथ के Geography के एक important chapter, chapter number five, जिसका नाम है minerals and energy resources. तो सबसे पहले सवाल ये आता है कि आखिर रिसोर्सेस होते क्या हैं। आम भाषा में हम लोग सभी जानते हैं कि प्रकृति के द्वारा प्रदान की गई वो सारी चीज़ें जिसका मनुष्य अपने हित के लिए उपयोग तथा उपभोग करता हो, उन्हें रिसोर्सेस यानी संसाधन कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर minerals and energy resources के बारे में बात हुई है, यानी ये दोनों भी एक रिसोर्सेस के फॉर्म हुए। minerals भी एक रिसोर्स हुआ और एनर्जी भी रिसोर्स हुए। ठीक है, अब हम लोग समझेंगे कि minerals क्या होते हैं। A homogeneous naturally occurring substance with a definable internal structure. Homogeneous मतलब ऐसे सब्सटेंस जो सेम टाइप के मटेरियल से बने हो। ठीक है, जैसे मिनरल में minerals तो होते ही हैं, उनके साथ साथ रॉक भी होते हैं, तो दोनों के दोनों सेम टाइप के सब्सटेंसेस से बने हैं, दोनों ही सॉलिड हैं। ठीक है, और नेचुरली अकरिंग तो होंगे ही, plus substances with a definable internal structure, यानी उनके इंटरनल स्ट्रक्चर को हम आसानी से डिफाइन कर सकते हैं कि कौन सा मिनरल है, कौन सा रॉक्स है, और मिनरल में भी कौन से कौन से एलिमेंट से बने हुए हैं वो मिनरल। ठीक है,
अब हम समझेंगे कि ओर किसे कहते हैं। Ore is a naturally occurring material having one or more minerals in sufficient concentration mixed with other elements. कहने का तात्पर्य यह है कि ओर भी एक नेचुरली अकरिंग मटेरियल है जिसमें एक से ज़्यादा minerals भी पाए जा सकते हैं या फिर सिंगल मिनरल भी हो सकता है, लेकिन उसके साथ साथ ढेर सारी अदर एलिमेंट्स भी मौजूद होते हैं जैसे रॉक्स, गैंग्स। ठीक है, अब यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि minerals हमेशा ओर के फॉर्म में ही पाए जाते हैं। सीधी सी भाषा में ओर क्या है? एक लार्ज डिपॉजिट ऑफ minerals. ठीक है, जहाँ से हमें कच्चा मिनरल प्राप्त होता है एकदम बेसिक फॉर्म में, और उसके बाद हम वहाँ से उसे प्राप्त कर कर प्योरीफाई कर कर अपने हिसाब से अपने टाइप का मटेरियल बना लेते हैं। ठीक है, बात जब minerals की हो ही रही है तो हम लोग उसके यूजेस के बारे में भी समझेंगे। हमारे आसपास मौजूद जितनी भी सारी चीज़ें हैं उनमें कहीं ना कहीं मिनरल ज़रूर पाया जाता है। यहाँ तक कि हम जिस घर में रह रहे हैं वो भी मिनरल से ही मिलकर बने हुए हैं। Roads, buildings, industries, trucks, cars, trains, buses, aeroplanes सभी कुछ मिनरल से मिलकर ही बने होते हैं।
ये तो हो गई हमारे आसपास के सराउंडिंग की बात, पर अगर हम अपने खुद पर भी नज़र डालें तो हमारे डाइट में केवल 0.3% ही मिनरल की आवश्यकता होती है, पर उसके बिना 99.7% जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं वो सब बर्बाद जाएंगे। मतलब ये है कि minerals हमारे लिए इतना इम्पॉर्टेंट हैं कि उनके बिना बाकी के न्यूट्रिएंट्स हमारा शरीर डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा। अब हम लोग देखेंगे कि modes of occurrence of minerals क्या होते हैं, यानी minerals किन-किन अवस्थाओं में पाए जाते हैं। पहला है through igneous and metamorphic rocks. Igneous और मेटामॉर्फिक रॉक्स में जितने भी जॉइंट्स, क्रैक्स वगैरह होते हैं उसी में minerals पाए जाते हैं। सीधा मतलब यह है कि इन पत्थरों में जितने भी दरार या फिर उनके बीच खाली स्पेसेस होते हैं उनमें ही minerals पाए जाते हैं। जब minerals इन पत्थरों में बड़ी-बड़ी दरारों में पाए जाते हैं उस अवस्था को लोड्स कहा जाता है, और जब minerals इन्हीं पत्थरों में पतले-पतले दरारों में पाए जाते हैं उन्हें वेन्स कहा जाता है। दूसरा है through the layers of sedimentary rocks, यानी सेडिमेंट्री रॉक्स में जितने भी minerals पाए जाते हैं वो एक हॉरिजॉन्टल लेयर में ही पाए जाते हैं, जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं। ऐसा तब होता है जब क्रस्ट के हॉरिजॉन्टल स्ट्रेटा में बहुत सारे minerals आकर डिपॉजिट हो जाते हैं और उनके अक्यूमुलेशन एंड कंसंट्रेशन की वजह से ये पत्थर फॉर्म होते हैं। तीसरा है अलुवियल डिपॉजिट्स या फिर प्लेसर डिपॉजिट्स। माउंटेन्स के निचले हिस्से में यानी तराई वाले रीजन्स में जितने भी minerals डिपॉजिट होते हैं उसे ही प्लेसर डिपॉजिट्स कहते हैं। ये वाटर के द्वारा कॉरोडेड नहीं होते, इन पे वेदरिंग का प्रभाव होता है। जब पत्थरों का वेदरिंग होता है तो उन्हीं में से minerals टूटकर नीचे तराई वाले रीजन्स में जमा हो जाते हैं। जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं कि अलुवियल या फिर प्लेसर डिपॉजिट्स की माइनिंग किस तरह से की जाती है। इस तरह की माइनिंग ज़्यादातर प्रीशियस मेटल्स के लिए ही की जाती है, जैसे कि सोना, चांदी, प्लेटिनम इत्यादि। चौथा है ओशन वाटर्स। जब समुद्र में मौजूद minerals समुद्र के बहाव के कारण किनारों पर जमा हो जाते हैं तो उन्हें ओशन वाटर्स के minerals कहते हैं। कॉमन सॉल्ट और मैग्नीशियम इसके महत्वपूर्ण उदाहरण हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट पार्ट के वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।